नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। Hindi grammar mock test 2 में दोस्तों सभी का वेलकम, अभिनंदन है दोस्तों। यहाँ पर तैयारी सिलेक्शन की चल रही है और अपना टारगेट है भैया हिंदी भाषा में, ठीक है, आउट ऑफ 30 में 30 मार्क्स लाना। तो हिंदी Grammar का दोस्तों पहला सेट मॉक टेस्ट कल कंप्लीट कर लिया गया था। आप चैनल पे जाके सब्सक्राइब कर लेंगे, वहाँ पे आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ये दूसरा है। और इस म-, आपके मॉक टेस्ट में 30 महत्वपूर्ण सेलेक्टेड क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। और क्वेश्चन स्टार्ट करने के पहले सभी मेरे प्यारे मित्र वीडियो को एक बार दिल से लाइक कर लेंगे दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। अब देखते हैं पहला प्रश्न, दांत का उच्चारण स्थान क्या होता है? नाक, कंठ, ओष्ठ। तो एक बार दांत बोल के देखिए, जब भी हम दांत बोल कर देखते हैं तो दांत बोलते हैं तो आपके कहाँ से आवाज़ आती है भैया? दांत, तो देखेंगे आपके नाक से आवाज़ आती है, यानी दांत का उच्चारण स्थान कहाँ से है, वह नाक हो जाएगा। दूसरा प्रश्न क्या है, हिंदी में कितने वर्ण होते हैं? 32, 52, 40, 20। तो सभी लोग जानते होंगे, नॉर्मल क्वेश्चन है आपका, 52 वर्ण होते हैं हिंदी में बात करेंगे। और वर्णों को व्यवस्थित करने के समूह को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी में उच्चारण के आधार पर 45 वर्ण होते हैं, इनमें 10 स्वर और 35 व्यंजन के होते हैं, लेकिन लेखन के आधार पर 52 वर्ण होते हैं और इसमें 13 स्वर और 35 व्यंजन तथा 4 आपके संयुक्त व्यंजन होते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है दोस्तों। अगला प्रश्न स्क्रीन पर, सभी लोग ध्यानपूर्वक प्रश्न को देखिएगा, ठीक है। प्रश्न पूछा जा रहा है कि हिंदी भाषा का जन्म कहाँ हुआ है? उत्तर भारत में, आंध्र प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में या इनमें से कोई नहीं। तो हिंदी भाषा का जन्म दोस्तों कहाँ पर हुआ है? सभी लोग नीचे कमेंट बॉक्स में अपना अपना आंसर कमेंट करेंगे और अंत में जरूर बताइएगा कि हिंदी की, क्योंकि आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं जो चीज़, उसके लिए आपका स्कोर कितना जाता है। अगर 20 प्लस जा रहा है भैया तो बेहतरीन लाजवाब है। जी हाँ, तैयारी आपकी लाजवाब है। हिंदी भाषा का जन्म दोस्तों उत्तर भारत में हुआ है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। और बात करें अगले प्रश्न की, हिंदी खड़ी बोली जो है किस जिले में बोली जाती है? हिंदी आपकी जो खड़ी बोली है वह आपके किस जिले में बोली जाती है? सभी लोग कमेंट करेंगे। हिंदी खड़ी बोली किस जिले में बोली जाती है? रामपुर, मेरठ, देहरादून या इनमें में सभी। तो सभी लोग जानते हैं हिंदी खड़ी बोली आपके मेरठ में भी बोली जाती है, रामपुर में भी, देहरादून में भी, यानी उपरोक्त सभी हो जाएगा। और भी कई सारे आपके शहर हैं उनको भी देख लेते हैं। परिनिष्ठित पश्चिमी हिंदी का एक रूप माना जाता है और खड़ी बोली निम्नलिखित स्थानों के ग्रामीण क्षेत्रों में बोली जाती है। मेरठ, बिजनौर, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, देहरादून के मैदानी भाग, अंबाला, कलसिया और आपके पटियाला के पूर्वी भाग में रामपुर और मुरादाबाद। इन सारे, ठीक है, शहरों में, इन शहरों के गांव में क्या है आपके खड़ी बोली बोली जाती है इन सभी जिला के गांव में। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यानपूर्वक देखेगा। 35 नंबर प्रश्न है, पूछा जा रहा है आप लोगों से कि भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था? भाषा के आधार पर आपके किस राज्य का सर्वप्रथम गठन हुआ था? आंध्र प्रदेश का, पंजाब का, राजस्थान का या जम्मू कश्मीर का? तो भाषा के आधार पर सर्वप्रथम दोस्तों किस राज्य का गठन हुआ था? तो वह आपका राइट ऑप्शन आंध्र प्रदेश हो जाएगा। ठीक है, एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को आंध्र प्रदेश राज्य का गठन हुआ। यह राज्य स्वतंत्र भारत में भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। और राज्य <laughs> पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो फजल अली थे। और इसके अन्य सदस्य पंडित हृदयनाथ कुंजरू और सरदार के एम भी थे। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, क्या पूछा जा रहा है। भाषा के कितने रूप होते हैं? एक, दो, चार, सात। भाषा के कितने रूप होते हैं? तो जवाब आ चुका है, सही आंसर क्या होने वाला है? भाषा के दोस्तों दो रूप होते हैं। कौन होता है? पहला होता है आपका मौखिक भाषा, दूसरी होती है लिखित भाषा। भाषा के रूप पूछते तो दो रूप में होते हैं। और कौन सी भाषा इस देश की पुरानी है? हिंदी है, संस्कृत है, मराठी है, अंग्रेजी है। तो हमारी सभी लोग जानते हैं, ठीक है, जो इस देश की पुरानी भाषा हमारी संस्कृत है दोस्तों। जी हाँ, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और कौन सी भाषा मध्य प्रदेश की प्रमुख भाषा थी? ठीक है, मगधी, पैशाची, शौरसेनी, अर्धमगधी। तो सभी लोग जानते हैं हमारी मध्य प्रदेश की जो प्रमुख भाषा आपकी मगधी थी, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। और एक भाषा दोस्तों और है, मगही किस भाषा की उपबोली है? राजस्थानी, पश्चिमी, पूर्वी, बिहारी। तो मगही किस भाषा की बोली है? तो ये आपकी राजस्थान की भाषा की उपबोली, आपकी उपबोली जो है मगही बोली जाती है। और मगही क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। मगही साहित्य से तात्पर्य उस लिखित साहित्य से है जो पाली मगधी, प्राकृत मगधी, अपभ्रंश मगधी अथवा आधुनिक मगही भाषा में लिखी जाती है। आई होप आप लोग अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। एक बार वीडियो को दिल से लाइक कीजिएगा और अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर। इनमें से कौन सी भाषा जो है भारत की प्रथम देश भाषा है? देखिए भारत की प्रथम देश भाषा बताना है, पंजाबी, संस्कृत, हिंदी या पाली। तो देखिए <coughs> आपका जो क्वेश्चन है कौन सी भाषा भारत की प्रथम देश भाषा, तो सभी लोग हिंदी करते हैं जो कि आपका पाली होगा। ठीक है, अगर पूछा जाता है कौन सी भाषा भारत की प्रथम देश भाषा है तो वो आपकी पाली कहलाएगी, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो आपके जो दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ पर है? मैसूर में, चेन्नई में, बेंगलोर में या आपके हैदराबाद में। तो दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय सभी लोग जानते हैं आपके दोस्तों चेन्नई में हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? सौराष्ट्री, ब्राह्मणी, गुरुमुखी या देवनागरी। तो सभी लोग जानते हैं हिंदी भाषा की जो लिपि मानी जाती, लिखी जाती है वह देव, देवनागरी जो हिंदी भाषा किस भाषा, किस लिपि में लिखी जाती है? तो देवनागरी लिपि में जो है हिंदी भाषा लिखी जाती है। <clears throat> अगला प्रश्न है, कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? सिंधी, उड़िया, गुजराती, मराठी। तो दोस्तों जो भाषा आपके देवनागरी में लिखी जाती है वह आपकी क्या कहलाएगी? मराठी भाषा कहलाएगी। और अगला प्रश्न है, उच्चारण में वायु प्रक्षेप की दृष्टि से व्यंजनों में कितने भेद होते हैं? अगर हम उच्चारण के वायु प्रक्षेप की दृष्टि से देखें, व्यंजनों में भेद देखते हैं तो दोस्तों यह दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? देखिए उच्चारण के अंगों के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण इस प्रकार है। कंठ या गले वर्ण भेद उच्चारण में वायु प्रक्षेप की दृष्टि से व्यंजनों के दो भेद होते हैं। पहला होता है अल्प प्राण और दूसरा होता है दोस्तों महाप्राण। ठीक है, आई होप आप लोग अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। एक बार सभी मेरे प्यारे मित्र वीडियो को लाइक करें, शिक्षा के चैनल को सपोर्ट करें और जायसवाल सर को सपोर्ट करें, क्योंकि सभी लोग जानते हैं यहाँ पर सिलेक्शन दोस्तों सर्वोपरि है। हर एक प्रश्न, हर एक कंसेप्ट अपने आप में यहाँ पे सिलेक्टेड होते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न स्क्रीन पर है। <clears throat> अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि ता ध्वनि का सही उच्चारण स्थान क्या होगा? ता, तो जब भी हम ता वर्ण बोलते हैं, ता ध्वनि उच्चारण आता है तो हमारा दंत यहाँ पे उच्चारण स्थान कहलाएगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, उच्चारण स्थान से एक प्रश्न जरूर आएगा, ध्यानपूर्वक देखिएगा। वा उच्चारण स्थान क्या होता है? वा जब भी हम बोलते हैं, वा बोलते हैं तो हमारा दंतोष्ठ कहला जाता है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखिएगा, महेंद्र का संधि विच्छेद क्या होगा? संधि से प्रश्न आता है महेंद्र। ठीक है, तो हमने एक चीज आपको बताई थी, ठीक है, आ ई मिल के ए बनता है और बड़ा, ठीक है, आ छोटा आ और छोटू छोटी ई मिल के ए बनता है। ठीक है, और बड़ा आ प्लस बड़ी ई मिल के औ बनता है। ठीक है, बड़ा आ और एक दोनों में ए बनेगा और आपकी जो ए, बड़ा आ बड़ा ऊ मिलता है, जब ऊ मिल जाएगा छोटा आ बड़ा आ में ऊ जब मिलता है तो उसमें ओ बनता है, ऊ में ओ बनता है और ई मिलता है अगर आ से तो आपका ए बनता है। तो किसका संधि है? यह गुण स्वर संधि का है, यानी आद गुण का यह आपका है, संस्कृत में बोलते हैं। ठीक है, आ ए एवं ओ वर्णों को गुण वर्ण कहा जाता है। तो महेंद्र संधि का विच्छेद क्या हो जाएगा? सभी लोग कमेंट करेंगे। ठीक है, महेंद्र की हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो क्या हो जाएगा संधि? सभी लोग कमेंट करें। महाधन क्या हो जाएगा दोस्तों? इंद्र हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। देखिए और भी आ सकते हैं, महेश, गणेश, ठीक है, देवेंद्र, उपेंद्र, सुरेश, ये सभी हैं। भाग्योदय, सूर्योदय, नरोत्तम, हितोपदेश है, महोत्सय, ठीक है, महोरी, गंगोर्मी, ये सभी हैं। और आपका एक आता है बड़ा आ मिलके एक ऋषि वाला आता है, आ या बड़ा आ मिल के ऋषि मिलता है तो उसमें आर लग जाता है, ये भी गुण स्वर संधि का उदाहरण है, ठीक है। जैसे आपका देवर्षि, ठीक है, ग्रीष्मर्तु है, ये सभी आपके किसमें गुण संधि के उदाहरण कहलाते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, दंत दंत ध्वनि कौन सी कहलाएगी? पाफा, काखा, ताथा, चाछा। ठीक है, दंत दंत ध्वनि सभी लोग जानते हैं, चाछा जाझा, ठीक है, ताथा सॉरी ताथा दाधा, ठीक है, जो आपका ता था दा धा, ठीक है, ताथा दाधा ये वर्ण है, ये सभी आपके दंत वर्ण कहलाते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि कंठ ध्वनि कौन सी है? कंठ, तो सभी लोग जानते हैं कंठ ध्वनि कौन सी है दोस्तों, सभी लोग कमेंट करेंगे। का से लेके जो हमारा घा तक पहला आपका होता है, ठीक है, का खा गा घा अंगा, ठीक है, का खा गा घा, ये हमारे सारे क्या हैं, ये कंठ ध्वनियाँ कहलाती हैं, यानी कि आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय आपके चेन्नई में है, सभी लोग जानते हैं, समझते हैं, क्योंकि आप लोग सभी लोग ज्ञानी हैं, सर्वज्ञ हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं दोस्तों। अब ये बताइए हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? सौराष्ट्री, ब्राह्मणी, गुरुमुखी, देवनागरी, तो सभी लोग जानते हैं, ठीक है, सभी लोग जानते हैं, फटाफट कमेंट कीजिएगा, हिंदी भाषा आपके देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। और अगला प्रश्न लाजवाब है कि कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो आपकी मराठी भाषा है। रिपीट कर रहे हैं, बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। और उच्चारण में वायु प्रक्षेप की दर से व्यंजनों कितने भेद होते हैं? दो होते हैं, एक महाप्राण होता है, एक अल्पप्राण होता है, ठीक है, ये भी आप लोग पढ़ चुके हैं, बेहतरीन लाजवाब क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं, ता ध्वनि का सही उच्चारण क्या है? ता जब भी हम बोलते हैं तो सभी लोग जानते हैं, ता आपका दंत में आ जाता है, ता था दा धा, ठीक है, ये सारे दंत में आते हैं। और वा उच्चारण स्थान किस में आता है? तो वा, ठीक है, यारा लावा वा, वा आपका दंतोष्ठ में आ जाता है। और बात करेंगे महेंद्र का संधि विच्छेद, तो महेंद्र का संधि विच्छेद महाधन इंद्र होता है, गुण स्वर संधि हो जाएगा, ठीक है। अगर वृद्धि की संधि की बात करते हैं, मैं मैं एक ओ ततयु, ठीक है, जहाँ पर आ और अय आता है, वो आपका जहाँ पे औ आए, औ जहाँ पे आता है वो सभी अय और औ दो मात्रा जहाँ पे चढ़ी होती है, ठीक है, एक आपका अय आ जाए, ठीक है, और यानी अय आ जाए और आपका औ आ जाए, जहाँ पे दो मात्रा चढ़ी हो वो आपको कह देना है वृद्धि संधि की बात करेंगे। का वर्ण का किसके योग से बना है? का वर्ण आपके किस योग से बना है? का और रा के, जा और रा के, का और रा के, का और इसी के। तो का वर्ण जो किसके योग से बना है? तो का वर्ण जो है दोस्तों का और आधा का और आ के योग से आपके का वर्ण पूरा बना है। किससे? का और आ से मिलके का वर्ण बना है। और हम बात करें अगर दोस्तों ऊष्म और संयुक्त किसके प्रकार है? तो ऊष्म और संयुक्त जो है ये व्यंजन के प्रकार है। ठीक है, ऊष्म और संयुक्त जो है किसके प्रकार है? व्यंजन के प्रकार है या स्वर के प्रकार है? सभी लोग कमेंट करेंगे यहाँ पे, सभी लोग कमेंट करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो ऊष्म और संयुक्त जो है सभी लोग जानते हैं ये व्यंजन के प्रकार है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, स्पर्श व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? हम अगर स्पर्श व्यंजन की बात करें तो स्पर्श व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? ठीक है, सभी लोग कमेंट करें, स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? फटाफट कमेंट करेंगे। 25 होती है, 20 होती है, 28 होती है, 30 होती है। ठीक है, तो स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? 25 हमारे स्पर्श व्यंजन है, सभी लोग नोट कर लेंगे। 25 स्पर्श व्यंजन की संख्याएं होती हैं। ठीक है, और इनके उच्चारण के समय जिह्वा मुख से विभिन्न स्थानों का स्पर्श करती है। और प्रत्येक वर्ग के अंतिम वर्ण क्या होता है? प्रत्येक वर्ग के स्पर्श व्यंजन में अंतिम वर्ण अंगा होता है, अय्या होता है, अड़ा होता है, ना होता है और माँ होता है। ये सभी पाँचम पच्चीस। ठीक है, ये सभी अंतिम वर्ण हमने आपको बताए। ठीक है, और अनुनासिक भी इन्हें कहा जाता है। अंगा, अय्या, अड़ा, नामा को अनु, अनुनासिक वर्ण बोला जाता है, क्योंकि इनका उच्चारण मुख के साथ नासिका से भी होता है। अय्या, अड़ा, ना, मा बोल के बाद एक बार देखिए। और अंतस्थ जो भी सभी लोग जानते हैं, यारा लावा, ठीक है, यारा ला, यारा लावा ये अंतस्थ वर्ण कहलाते हैं। ऊष्म वर्ण कौन कौन से कहलाते हैं? ऊष्म वर्ण ये हो गया सा, तीनों शा हो गए और हा, ये चारों वर्ण आपके ऊष्म वर्ण कहलाते हैं। ऊष्म वर्ण की संख्या कितनी है? चार हमारे ऊष्म वर्णों की संख्या है। ठीक है, आई होप आप लोग सभी समझ पा रहे हैं। संयुक्त व्यंजन भी आता है, देखिए आधा का और आधा ये खटकोण वाला शा मिलके, ठीक है, किसका छा का निर्माण करते हैं, ये संयुक्त व्यंजन है। और आधा ता और धन रा मिलके इस किसका त्रा का निर्माण करते हैं। और तीसरा है आपका जा, ठीक है, आधा जा धन अय्या, ये मिलके किसका ज्ञा का निर्माण करते हैं। ज्ञा, छा और त्रा का ही निर्माण। ठीक है, जा और अय्या मिलके ज्ञा का निर्माण, का और आपके सा मिलके छा का निर्माण, ता और रा का त्रा का निर्माण होता है। ठीक है, आई होप ये सारे क्वेश्चन आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। अब बताइए शाह कौन सा व्यंजन है? अभी हमने बात किया तीनों शाह और हा ये हमारे क्या कहलाते हैं दोस्तों? ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं, यानी बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं? शाह शरीफा वाला, खा खटकोण वाला, शाह सरौता वाला, हा हलवाई वाला, ये चारों वर्ण हमारे ऊष्म संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। दोस्तों आई होप आप ये सारे क्वेश्चन बहुत ही बहुत ही अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। धन्यवाद दोस्तों, और ऐसे ही क्लासेस बेस्ड तैयारी के लिए, सिलेक्शन वाली तैयारी के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, विजिट करें एक बार। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।